जब हम नया नया phone लेते हैं तो उस वक्त हमारे phone के speaker से बहुत ही तेज आवाज निकलता है और बहुत ही super quality में sound निकलता है लेकिन जैसे जैसे हमारा phone पुराना होते जाता है वैसे वैसे हमारे phone के speaker से यहाँ पर जो speaker है उससे कम आवाज आने लगता है क्योंकि इसके अंदर dust, हमारा पसीना सब को जाकर जम जाता है जिसके बाद जो sound quality है वो दब जाता है और अच्छा sound नहीं आता है बिलकुन नया जैसा sound नहीं आता है तो आखिर हम क्या करें कैसे करें जिससे के हमारा नया जैसा sound हो जाए तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है दो secret application को install करना होगा ठीक है, बाद में उसे uninstall करकर हटा भी सकते हो, लेकिन अभी install करकर और उसे आप सही कर लो, और आपका जो sound quality है, बिलकुन नया phone जैसा हो जाएगा, बस इस वीडियो को last तक देखो, और वीडियो skip मत करना, वीडियो पसंद आया तो like करना और channel को subscribe करना दोस्तों, ठीक है, अब यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले आप अपने phone में इस application को install करना, ठीक है, यह जो application है, मैंने इसका link वीडियो के description में दे दिया है, वहाँ से आसानी से आप install कर सकते हो, जब install कर लोगी इस अपने phone में इस application को, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको एक option मिलेगा clean speaker का नाम से, ठीक है, तो बस आपको क्या करना है clean speaker पर click करना है, जैसी clean speaker पर click करोगे, तो आपके speaker से अलग-अलग type का frequency निकलेगा, ठीक है, अब लेकिन आपको करना क्या है जिस तरफ आपका speaker है, फोन का उस तरफ से आपका phone रखना है, अगर आपका phone का speaker निच्छे है, तो कुछ इस तरह से खड़ा करकर रखना होगा अगर आपका phone का speaker पिछे है तो आपको इस तरह से down करकर रखना होगा ठीक है अगर side में है तो इस तरह से रखना होगा ताकि जो भी आपके phone के speaker में dust है वो असानी से निकल जाए ठीक है वो आपके phone से अलग-अलग type का frequency निकलता है देखिए सुनिए तो आपको क्या करना है इसे पुरा भर जाना चाहिए यह देखिए यहाँ पर यह पुरा full हो जाएगा और अलग-अलग type का frequency निकलता है आपको अपने phone को कही पर दुकान पर ले जाए खुलवाने की जरुवाने की जरुवत नहीं है इस speaker साफ करवाने की जरुवत नहीं है ब यहाँ पर दिखिए यह हो चुका है is it prepared यहाँ पर लिख दिया ठीक है तो आपको क्या करना है एक बार और करना है यह start पर क्लिक करकर एक बार और करना हुगा दो बार आपको इसे कर लेना है और जब यह दो बार आप कर लोगे तो आपको यहाँ पर दूसरे application में आना है ज यहाँ पर आपको जो एक boost का option मिल रहा है, आपको इसे 40 से 50% रखना है, ठीक है, यहाँ पर 40 से 50%, यह देखें, मैंने यहाँ पर कर दिया, 50% मैंने यहाँ पर कर दिया, यहाँ पर settings में आएंगे, तो यहाँ पर settings का आपको एक option मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर show volume control, non-inform boost, यहाँ पर आ गया maximum allowed boost में आपको आना है और यह देखे 60 है तो आपको यहाँ पर 50 कर देना है यह आपका 50 हो जाएगा simple back आएगे और यहाँ पर यह फूल हो जाएगा दोस्तों ठीक है बस आपको इसके अंदर इतना ही करना है और इसे cut कर देना है अब आप अपने फोन में movie देखो ग इस application को आपने फोन से uninstall करकर हटा देना जब काम हो जाएगा लेकिन इससे आप नथ दाना इससे आपका sound जो boost होते रहेगा और आपका sound better quality में निकलेगा तो कैसा लागए यह दोनों application कैसा लागए यह trick मुझे comment system जुरू बताना बागी वीडियो अच्छा लागए तो like कर चैनल को subscribe करना मिलता है किसीने वीडियो के साथ जाहिंद